नमस्कार दोस्तों, तो आज हम देश से जुड़ी सुरक्षा पर बात करने वाले हैं, क्योंकि जो हमारा पड़ोसी देश है चीन, वो लगातार भारत की ज़मीन पर नियंत्रण करता जा रहा है। और जो Arunachal Pradesh के लोकल न्यूज मीडिया है, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया को फुर्सत कहाँ है दिल्ली से बाहर निकलने की, तो वहाँ की लोकल न्यूज़ है न्यूज़ फाई। न्यूज़ फाई ने रिपोर्टिंग की है कि बताया है कि चीनी people's liberation army Arunachal Pradesh में भारतीय क्षेत्र में कम से कम 60 किलोमीटर अंदर तक घुस आई है और कुछ समय के लिए अंजो जिले के कपापू क्षेत्र में डेरा जमाए बैठी है। सूत्रों ने बताया है कि घटनास्थल पर मिली जो स्प्रे पेंट से रंगी चट्टानें और चीनी खाद्य सामग्री की तस्वीरों से पता चलता है कि ये घुसपैठ करीब एक सप्ताह से लगातार जारी है। फोटोज में साफ साफ देखा जा रहा है कि जो चीनी सेना है वो किस तरह से भारत के अंदर कब्जा करके बैठी हुई है और अपना प्रेजेंस दर्ज करा रही है। Arunachal Pradesh के पत्थरों पर चाइनीज आर्मी ने स्प्रे पेंट से डेट भी लिख रखी है और ये साफ साफ भारत के अंदर चीनी आर्मी घुसपैठ दर्ज करा रही है कि हमने ये क्षेत्र अपने अंदर ले रखा है। मैकमोहन रेखा पर हडिगरा दर्रे के पास भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस आईटीबीपी का अंतिम शिविर कपापू में स्थित है, जबकि अंजो जिले का निकटतम प्रशासनिक क्षेत्र चगलागाम मैकमोहन रेखा से लगभग 90 किलोमीटर दूरी पर है। अगस्त 2022 में सोशल मीडिया पर व्यापक रूप से फोटोज शेयर की गई थी, जिसमें पीएलए सैनिकों को हदिग्रा झील के पास कंस्ट्रक्शन करते हुए दिखाया गया था। साइट पर तीन स्टोन पेल्टिंग मशीनों को काम करते दिखाया गया था। चगलागाम से 30 किलोमीटर से भी कम दूरी पर स्थित इस स्थान पर 11 अगस्त 2022 को एक लंबी चौड़ी सेना गश्त लगा रही थी और वहां के लोकल लोगों का कहना है कि ये चाइनीज आर्मी के लोग थे। पीएलए सेना लगातार गश्त लगा रही है। आगे उत्तर दिशा में फोटोज में साफ साफ निर्माण स्थल के पास एक पीएलए कैंप की फोटो हम देख सकते हैं। 2021 में एनडीटीवी द्वारा जारी फोटो वीडियो में Arunachal Pradesh में भारतीय क्षेत्र के अंदर कम से कम 60 बिल्डिंग की चीन द्वारा निर्माण किए हुए दिखाया गया था। पिछले घटनाओं में 2020 का एक अतिक्रमण शामिल है, जहां चीनी सैनिकों ने दिबंगा घाटी जिले में भारतीय क्षेत्र में प्रवेश किया था, जबकि 2019 में पीएलए ने अमाको कैंप में भारतीय क्षेत्र के अंदर लगभग 40 किलोमीटर दोईमुरु नाला पर एक लकड़ी का पुल बनाया था। Arunachal Pradesh की कुल क्षेत्रफल 3488 किलोमीटर है, जिसमें कि चीन भारत की सीमा से 1126 किलोमीटर लंबी सीमा चीन भारत शेयर करते हैं। उसी क्षेत्र में दो Arunachal Pradesh के व्यक्ति 19 अगस्त 2022 को टिकरो और मेनू दो व्यक्ति चीन की सीमा से सटे क्षेत्र से लापता हो गए थे। वो मेडिसिनल जड़ी बूटियां इकट्ठा करने के लिए गए थे। वे अपने लोगों के लिए मेडिसिनल जड़ी बूटियां लेकर घर लौटने के वादे के साथ जंगल पर गए थे, लेकिन वे कभी वापस ही नहीं आए। इन लोगों को अंतिम बार 24 अगस्त 2022 को ग्रामीणों ने डेल्टा सेवन में हदिग्रा दर्रे के पास देखा था।
इनको गए हुए एक साल से ज़्यादा हो चुके हैं, पर इनका अभी तक कोई पता नहीं चल पाया है। उन दो व्यक्तियों के परिवार की उम्मीदें अब टूटती जा रही हैं जो चीन बॉर्डर के पास गए थे। वहां के लोकल लोगों का कहना है कि उन्हें चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी पीएलए द्वारा पकड़ लिया गया है, क्योंकि उन एरिया में कोई भी बड़ा जंगली जानवर नहीं रहता है। जिस क्षेत्र में टिकरो और मीनू लापता हुए हैं, वहां लगातार चाइनीज आर्मी कैंप बनाकर निगरानी कर रही थी। भारतीय क्षेत्र में पीएलए की घुसपैठ में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, विशेष रूप से गर्मियों के महीनों के दौरान। बर्फ पिघलने से आवाजाही आसानी से हो जाती है। सूत्रों ने कहा है कि पिछले पाँच छः वर्षों में ये बढ़ी हुई गतिविधि चिंताजनक रूप से लगातार हो रही हैं, जो पिछले पैटर्न से कई ज़्यादा अधिक हैं। 2020 में भी ऐसी ही स्थिति सामने आई थी, जब पांच Arunachal Pradesh के युवकों को भारतीय क्षेत्र से अगवा कर लिया गया था। पीएलए की गतिविधियां एक बार फिर टिकरो और मेनू के लापता होने से जुड़ी हुई हैं। इन युवकों को भारतीय भूमि के लगभग 50 से 60 किलोमीटर अंदर से पकड़ा गया है, जिससे इन विवादित क्षेत्रों में जाने वालों की सुरक्षा के बारे में चिंताएं और बढ़ गई हैं। अगस्त 2022 में स्थिति की गंभीरता को और बढ़ाते हुए कुछ वीडियो सामने आई थी, जिसमें चीनी सेना भारतीय क्षेत्र में सिर्फ 50 किलोमीटर दूर हदिगरा डेल्टा 6 के पास निर्माण कार्य में लगी हुई थी। ये टिकरो और मेनू के लापता होने के समय ही देखने को मिला था, जिससे कि ये बात पुख्ता हो जाती है कि उन दोनों व्यक्तियों को पीएलए ने ही अगवा किया है। लोकसभा सांसद तापिर गांव ने कई बार गृह मंत्रालय से गुहार लगाई है कि हमारी मदद की जाए, पर सेंट्रल होम मिनिस्टर से कोई रिएक्शन देखने को नहीं मिला, जैसे कि बीजेपी गवर्नमेंट को सांप सूंघ गया हो। वो लगातार विदेश मंत्रालय और गृह मंत्रालय से संपर्क में लगे हुए हैं, पर उनको कोई मदद नहीं मिल रही है। हमारे देश की अब तक की सबसे बड़ी घुसपैठ है जो कि चाइना और भारत के बॉर्डर में देखने को मिली है। चीन हमारे एरिया को अपने अंडर लेते जा रहा है और मोदी गवर्नमेंट कोई एक्शन नहीं ले रही है। मेन स्ट्रीम मीडिया भी इस खबर को दबा कर बैठा हुआ है। ये देखकर साफ साफ लग रहा है कि भारत सरकार की अब तक की सबसे बड़ी फेलियर साबित हो रही है। सो गाइज, आगे जो भी इससे रिलेटेड न्यू अपडेट आती है मैं उस पर वीडियो लाता रहूंगा। Thank for listening and like share subscribe for more update. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।